इस जनरेटर को बनाने के लिए आपको टैपलून जो प्लंबर लोग इस्तिमाल करते हैं वो और ताकतवर मकनातीस मोटर वैंडिंग का तार और एक एलेडी दरकार होंगे ये वो टैप है जिसे नल मरमत करने वाले कारिगर इस्तिमाल करते हैं ये टैप खत्म हो जाने पर इसकी चर्खी बहुत काम की है इस पर मोटर वैंडिंग का तार 35 गेज का 800 चकर बांध ले ये चर्खी तार से भर जाएगी इसके दोनों सिरों को चाकू से कुरच कर इन पर लगा इंसुलेशन निकाल दे और इन दोनों सिरों को एक एलेडी से जोड दे ये आपका बरकी सरकित पूरा हो गया फिर एक रबर के टुकड़े को लकड़ी में पिरोएं और इस रबर के टुकड़े पर दो ताकतवर मकनातिस चस्पा कर दे थोड़ा सा घूमा कर देखें कि ये दोनों मकनातिस मतवाजन हैं लकड़ी के दोनों सिरों में इस्ट्रो का एक-एक टुकड़ा दाखिल करें, जो इस्ट्रोपर का काम करेगा, फिर इस कवर पर टेप की मदद से यूपिन मुखालिप सिम्त में चस्पा कर दें, ये एक पुष बेरिंग का काम करेंगे, इसमें ये लकड़ी घूमेगी, अब आप इसे इसमें दाखिल कर दें और ये देखें कि आपकी लकड़ी आजादी से इसमें घूमती है ये आपका मेगनेटिक सरकिट टैयार हो गया अब इसे इस पर रख दें और जैसे ही आप इसे घूमाएंगे तो मकनातीस घूमेंगे और LED जगमगा उठेगा ये एक जबरदस्त जनरेटर है जिससे खेलने में बच्चों को बहुत लुद्फ आता है